हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब लोग? आप में से बहुत सारे लोग ऐसा सोचते होंगे कि भाई हमने Commerce पढ़ी है लेकिन हमें economics का teacher बनना है, तो क्या हम Commerce पढ़ के economics का teacher बन सकते हैं? तो आज के वीडियो में यही डाउट मैं आप लोगों का क्लियर करने वाली हूँ। वीडियो को एंड तक ज़रूर देखना ताकि जो भी पॉइंट्स हैं या जो भी आपके रिगार्डिंग क्वेरीज हैं आपकी, वो भी वो आप लोग क्लियर कर सकें। ओके, और ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को शेयर करना। तो देखिए, अब हम दो केसेस लेके चलते हैं। एक केस ये है कि आप commerce स्टूडेंट हैं, आपने बीकॉम या बीकॉम ऑनर्स की है। सेकेंड केस हम लेके चलेंगे कि आप आर्ट्स के स्टूडेंट हैं, आपने बीए की है। ओके, तो अब आप Commerce पढ़ के कैसे economics के teacher बन सकते हैं, ये मैं आप लोगों को बताने वाली हूँ। देखिए, अगर आपने बीकॉम की है या बीकॉम ऑनर्स की है तो उससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता। उसके बाद आप एमए economics कर सकते हैं, एमकॉम की तरफ ना जाकर। ओके, तो अगर आप बीकॉम के बाद एमकॉम ना करें और एमए economics कर लें, यानी एमए एक स्पेशलाइज्ड एक स्पेसिफिक सब्जेक्ट में यानी कि economics में कर लें, तो उसके बाद बीएड करके आप KVS, NVS, D triple S B और बाकी सारे बोर्ड्स में economics का एग्ज़ाम दे सकते हैं। पीजीटी economics के लिए आप अप्लाई कर सकते हैं। यस, ओके, टीजीटी economics के लिए भी आप अप्लाई कर सकते हैं अगर आपने बीएड कर रखी है तो, और ग्रेजुएशन अगर आपकी है तो। तो बेसिकली मैं ये कहना चाहती हूँ, आप लोगों को ये बताना चाहती हूँ कि अगर आपने Commerce बैकग्राउंड से आप पढ़े हैं, ग्रेजुएशन आपकी Commerce बैकग्राउंड से है, तो आप मास्टर्स को economics में कर लें अगर आपको economics का teacher बनना है तो। ओके, तो economics में करें मास्टर्स अपनी, उसके बाद आप बीएड कर सकते हैं। और economics और बीएड, जब मास्टर्स और बीएड आपकी कंप्लीट हो जाएगी तो you can apply for PGT economics post. Okay, तो ये था हमारा फर्स्ट केस कि इस तरीके से Commerce वाले पीजीटी economics या टीजीटी economics के लिए अप्लाई कर सकते हैं। ओके, अब आता है हमारा second case, that is BA, यानी कि आर्ट्स वाले। अगर आपने बीए की हुई है किसी भी सब्जेक्ट में, उसके बाद भी अगर आप सेम प्रोसीजर है, अगर आप एमए economics कर लेते हैं तो डायरेक्ट आप पीजीटी economics का एग्ज़ाम दे सकते हैं। ओके, तो चाहे आप Commerce वाले हैं या चाहे आप आर्ट्स वाले हैं, नो मैटर, अगर आपने अपनी पोस्ट ग्रेजुएशन economics में कर ली, you can go for PGT economics, you can become economics teacher. Okay, तो ये था जो मैं आज आपको वीडियो में बताने वाली थी कि बिल्कुल आप Commerce पढ़कर economics के teacher बन सकते हैं। ऐसा ज़रूरी नहीं है कि आपको बीए ही करनी थी या आपको ग्रेजुएशन में सिर्फ एम बी ए economics ही करनी थी, ऐसा कुछ नहीं है। अगर आपने बीकॉम भी की है या आपने बीए भी की है, अब आप अपनी एमए economics में करें अगर आपको economics का teacher बनना है तो। ओके, I hope आपकी ये क्वेरी, आपका ये डाउट क्लियर हुआ होगा। कोई भी डाउट हो कमेंट सेक्शन में कमेंट करके मुझसे पूछ लेना।